गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं सुमन हमारे YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में सिंधु सभ्यता के स्थलों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल और नगर, जिनके बारे में कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि भाई ये स्थल कहाँ पर है, इस स्थल की उत्खनन का कार्य किसने करवाया, कब करवाया, यह कौन सी नदी के नदी पर स्थित है, या फिर अभी जो वर्तमान में जो संबंधित स्थल है वह कहाँ पर स्थित है। तो देखिएगा, इन सब के बारे में हम यहाँ पर देखते हैं। तो देखिएगा, हड़प्पा, हड़प्पा है ये दयाराम साहनी ने यहाँ पर उत्खनन कार्य करवाया था और वर्ष है 1921, नदी है रावी, संबंधित स्थल है मोंटगोमरी और यह पंजाब पाकिस्तान में। ऐसे ही मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो के उत्खनन करता है राखलदास बनर्जी 1922 ईस्वी में और सिंधु नदी और लरकाना सिंध प्रांत पाकिस्तान में, ठीक है। फिर देखिए सुत्कागेंडोर, तो यह है आर एल स्टाइन ने उत्खनन करवाया था यहाँ पर और 1927 ईस्वी में, और नदी है दास्क नदी और वर्तमान में बलूचिस्तान पाकिस्तान में है, ठीक है। फिर आता है चन्हूदड़ो, तो चन्हूदड़ो है उत्खनन करता है इसके गोपाल मजूमदार 1931 ईस्वी और नदी है सिंधु नदी और संबंधित जो आपका स्थल है वर्तमान में कहाँ पर स्थित है चन्हूदड़ो, यह है सिंध पाकिस्तान में। फिर आता है कालीबंगा, तो कालीबंगा है उत्खनन करता है इसके बीके थापर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में और नदी घग्गर नदी और हनुमानगढ़ राजस्थान में। कोटदीजी फजल अहमद उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी, सिंधु नदी खैरपुर सिंध पाकिस्तान। उसके बाद आता है रंगपुर, रंगपुर के उत्खनन करता है आपके रंगनाथ राव और ईयर है उन्नीस सौ तिरपन चौवन और नदी है मादर और काठियावाड़ गुजरात में वर्तमान में ये स्थित है। फिर अगला आता है रोपड़, रोपड़ है उत्खनन करता है इसके यज्ञदत्त शर्मा और उन्नीस सौ तिरपन छप्पन ईस्वी में सतलज नदी रोपड़ पंजाब में। फिर आता है लोथल, लोथल के हैं रंगनाथ राव उत्खननकर्ता उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में, नदी भोगवा और वर्तमान में ये स्थित है आपके अहमदाबाद गुजरात में। फिर आता है आलमगीरपुर, यज्ञदत्त शर्मा उत्खननकर्ता तथा ईयर है उन्नीस सौ अट्ठावन और यह है हिंडन नदी के किनारे स्थित तथा वर्तमान में मेरठ उत्तर प्रदेश में है। फिर आता है बन, बनवाली, इसको बनावली भी कहते हैं। इसके उत्खननकर्ता थे आर एस बिष्ट 1974 में। नदी है रंगोई तथा हिसार हरियाणा में ये स्थित है। इसी प्रकार धौलावीरा, धौलावीरा है यह है, इसके उत्खननकर्ता थे आर एस बिष्ट और उन्नीस सौ पचासी नब्बे में करवाया गया उत्खनन। और नदी है मासर एवं मानहर नदी के संगम पर यह स्थित है। और अभी जो वर्तमान में जो स्थल है इसका वो है कच्छ गुजरात। तो देखिएगा हड़प्पा, हड़प्पा है ये मांटगोमरी जिले में पंजाब पाकिस्तान में स्थित है। इस स्थल का उत्खनन 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी द्वारा करवाया गया। यह रावी नदी के किनारे स्थित है। मोहनजोदड़ो यह है सिंध का लरकाना जिला जो पाकिस्तान में 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने उत्खनन का कार्य करवाया था और यह सिंधु नदी के तट पर स्थित है। सुत्कागेंडोर जो बलूचिस्तान पाकिस्तान में है, 1927 ईस्वी में आर एल स्टाइन द्वारा उत्खनन का कार्य यहाँ पर करवाया गया। तो देखिए स्टूडेंट्स, कई बार इन स्थलों के बारे में पूछ लेते हैं, तो आपको ये सन और इनके उत्खननकर्ता को और जो वर्तमान में ये कौन से देश में है या फिर कौन, कौन सी नदी के किनारे स्थित है, सब आपको ध्यान से देखना है। फिर अगला है चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो यह सिंध पाकिस्तान में है तथा इसके उत्खनन का कार्य एम जी मजूमदार ने 1931 ईस्वी में करवाया था। फिर अगला है रंगपुर जो अहमदाबाद काठियावाड़ जो भारत में है। इस स्थल की खुदाई वर्ष उन्नीस सौ तिरपन चौवन में ए रंगनाथ राव द्वारा की गई थी। फिर अगला आता है कोटदीजी, यह सिंध पाकिस्तान में है। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में फजल अहमद द्वारा उत्खनन का कार्य यहाँ पर करवाया गया था। फिर अगला आता है रोपड़ पंजाब भारत में 1950 में इसकी खोज बीबी लाल ने की थी। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में यज्ञ दत्त शर्मा के दिशा निर्देशन में उत्खनन का कार्य करवाया गया। कालीबंगा यह हनुमानगढ़ राजस्थान भारत में है। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में बीबी लाल एवं बी के थापड़ द्वारा यहाँ पे खुदाई का कार्य करवाया गया। अगला आता है लोथल। लोथल अहमदाबाद गुजरात भारत में है और 1955 ईस्वी में रंगनाथ राव के दिशा निर्देशन में उत्खनन का कार्य किया गया लोथल का। आलमगीरपुर, तो कई बार पूछ लेते हैं आलमगीरपुर कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश और मेरठ में, और ये भारत में है, ठीक है।
तो उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में यज्ञ दत्त शर्मा के दिशा निर्देशन में उत्खनन का कार्य यहाँ पे करवाया गया। फिर आता है सुरकोटडा। तो सुरकोटडा है ये कच्छ गुजरात में है, जो भारत में है। उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में जगपति जोशी द्वारा उत्खनन का कार्य यहाँ पर करवाया गया था। बनवाली या फिर बनावली, ये हिसार हरियाणा भारत में है। उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में आर एस बिष्ट के निर्देशन में उत्खनन का कार्य यहाँ पे करवाया गया था। धौलावीरा, तो ये धौलावीरा ये गुजरात, कच्छ और भारत में है। इसकी खोज जगपति जोशी ने उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ और तो खोज है धौलावीरा की खोज है ये जगपति जोशी ने कब उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में करवाई। और यहाँ पर उत्खनन का कार्य आर एस बिष्ट के निर्देशन में 1990 ईस्वी में करवाया गया। तो देखिए छात्रों, यहाँ पर हमने सिंधु घाटी सभ्यता के जो प्रमुख स्थल हैं, नगर हैं, उनके बारे में संक्षिप्त रूप से जानकारी प्राप्त करी है। इनके बारे में हमने डिटेल से भी वीडियोज बनाए हैं, वहाँ पे इनके बारे में और भी जानकारी प्राप्त करिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।